आज आज आया हूं नार्पूर के टेटली गड़ेश यह इंडिया का पहला ऐसा मंदिर है जहां गड़ेश जी स्वेंबू निकले हैं वो भी पीपल के नीचे तो चलिए आपको दर्संतर आते हैं और दिखाते हैं आज पास पूल प्रसाथ की दुखाने मंदिर के गेट के भार अब हम मंदिर के अंदर एंटर हो चुके हैं और मंदिर में जा रहे हैं यह स्टाफ की पार्किंग है लेशन करने आते हैं जो भो भी पार्क कर सकते हैं और काफी प्राचीन मंदिर है चलिए आपको दर्सं कराते हैं पहले चपल जूते का स्टेंड है यहां पहले चपल उतार देते हैं फिर आपको दर्सं कराते हैं यह मंदिर इतना प्राचीन है इसका भ्रम सुत्र में भी प्रमार मिला है विसी अगस्त ने टेकडी गडेश का उलेक किया है और लोग मानते हैं यह वही टेकडी गडेश हैं कितने बड़िया लग रहे हैं कि अच्छी हो रही है वह मंदिर है तो चलिए मंदिर जाते हैं हम दोनों दर्वाजों पर दो जगा हाती रखे हुए हैं गडेश जी का मंदिर है तो उसी साफ से हाती रखे गए हैं मैं आपको इसकी खाचे तौर बता देता हूँ यह इंडिया का पहला मंदिर है जहां गडेश जी पीपल के निचे स्वाइमभू निकले हुए है जो अंदर जा रहे हैं मंदिर के सिखने कितना अच्छा काम हो रखा है मंदिर जो पीपल का पेड़ है कि अब जो गणेश जी देख रहे हैं जिनके दर्शन कर रहे हैं यह स्वाइमभू निकले हुए हैं पीपल के नीचे कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा को पूल रहे हैं कि अच्छा की माला चड़ते हैं अच्छा को आप देख सकते हैं और बहुत सारी सर्धालू आ रहे हैं यहां दर्शन कर ने रखें एक्जीट के लिए अब देख से परिवार है अब देख से परिवार है अचलियो पर आगे बढ़ते हैं परकम्बा देते हैं गणिजी की आप सामने दर्शन कर रहे हैं राधा करशिन जी के कापी सुन्दर रूप है राम सीता लक्षमन जी के दर्शन कर रहे हैं आप जैसा अंकट मोचन कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर लिए तो चलिए उनी के सामने है लक्षमी माता का मंदिर वहां दर्शन कर आते हैं आपको टीकडी टीकडी माने होता है पहार तो लोग मानते हैं कि इस मंदिर की जगा पहार हुआ करता था बहुत बड़ा और जब अंग्रेज यहां अपनी रेलवे लाइन डाल रहे थे तो खुदाई के दोरान यहां पीपल के नीचे गणेज जी दिखे तो लोगोंने पूजा च जोना भी पूजा की ती घंपती की तो इसी तरहीके से यह मंदिर बहुत ज्यादा फेमस हो गया और लोग पूजा करने लग गया इदर और लोगोंने घर्शार आखे लाए लाएणिक स्ची को…